अस्सलाम वालेकुम। इस लेक्चर में हम बात करेंगे कि donut chart क्या होता है और वो कैसे बनता है। चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आपने अपना Power BI ओपन कर लेना है, मेरे पास ओपन है ऑलरेडी। तो यहाँ पे मैं नीचे एक नया प्लॉट ऐड करता हूँ जिसका नाम मैं रखता हूँ zero four underscore donut underscore chart. Donut chart मैंने ऐड कर लिया। डोनट आपने खाया होगा, अगर नहीं खाया तो आपको मैं बता देता हूँ कि डोनट कैसा होता है। ये सेंटर से हॉलो होता है, समथिंग लाइक दिस। तो मैंने यहाँ पे donut chart पे क्लिक किया और ये donut chart मेरे पास कुछ इस तरीके से आ गया। अब मैं क्या करूँगा, यहाँ पे लीजेंड्स और बाकी उसी तरीके से ऐड करूँगा जैसे हमने pie chart के अंदर ऐड किए थे और पिछले लेक्चर के अंदर हमने pie chart बनाया था। अब आप देखें कि donut chart के अंदर हमने क्या करना है, डे वाइज सेल चेक करनी है। तो मैं सिंपली क्या करता हूँ, डेटा को यहाँ पे ऐड कर सकता हूँ, ठीक है। तो ये मेरे पास डेटा सेपरेट चला गया and I did something wrong. क्यों, मैं भी आपको बताता हूँ। मैं इसको यहाँ से डिलीट करता हूँ। यहाँ पे क्लिक करेंगे आप प्लॉट पे, फिर आप डेटा को ऐड करेंगे। तो मैंने क्लिक करके लीजेंड ऐड किए, ये मेरे पास लीजेंड्स आ गए। अब मैं यहाँ पे ऐड करता हूँ कि टोटल बिल कितना बनता है इन द वैल्यूज़, तो ये मेरे पास डोनट बन गया। तो इस तरीके से आप एक donut chart बना सकते हैं। ऑब्वियसली आप इसको चेंज कर सकते हैं एवरेजेस और बाकी चीज़ों को। आप यहाँ पे डेटा सम की बजाय आप एवरेज पे ला सकते हैं, समथिंग लाइक दिस। और अगर आपको चाहिए एवरेज नहीं, हमें मीडियन चाहिए, so you can write down like this median. और अगर आपको कोई और स्टेटिस्टिकल टर्म चाहिए, काउंट की चाहिए या समथिंग एल्स चाहिए, you can also create the donut chart like that. मैंने यहाँ पे इसको टोटल सम से बनाया और ये हमारे पास इस तरीके से donut chart बन के सामने आ गया। Pie chart is something like this and donut chart is something like this. और ये हमें बताता है कि टोटल पोर्शन में से एक कैटेगरी का कितना पोर्शन है। मिसाल मैं देता हूँ, ये हमारे पास टोटल बिल है रेस्टोरेंट का चार दिनों का। अब हमने यहाँ पे Friday, Thursday, Sunday and Saturday, यानी कि Thursday, Friday, Saturday and Sunday की बेस पे हमने क्या किया है, यहाँ पे अपना ये प्लॉट जनरेट किया है और हमने हर पोर्शन को सेपरेटली रखा है। मैं इस पर क्लिक करता हूँ तो ये सैटरडे का है, मैं इस पर क्लिक करता हूँ तो ये संडे का है, मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ ये थर्सडे का है, मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ तो ये फ्राइडे का है। So based on the data, जो हमारे पास डेटा यहाँ पे मौजूद है डे वाइज, तो sum of the total bill जो हमारे पास आता है अकॉर्डिंग टू ईच डे, हम यहाँ पे बता सकते हैं कि जुमे का बिल सबसे कम है, which is around six point seven five percent of all the bills. सबसे ज़्यादा जो है हमारे पास छत्तीस परसेंट है, which is this one, which is Saturday. और हमारे पास यहाँ पे संडे का बिल जो है वो तैंतीस फीसद है। ऑब्वियसली यहाँ पे थर्सडे को भी हमारे पास कुछ बिल है, लेकिन फ्राइडे को कम है। सो इट डिपेंड्स कि आप किस तरीके से इसको देखते हैं, राइट जी। ये था हमारा donut chart. अब इससे थोड़ी सी सेंस बनाने की कोशिश करते हैं। मैं बजाय इसके कि यहाँ पे डे को मैं सिलेक्ट करूँ, मैं यहाँ से क्या करता हूँ, यहाँ से मैं टाइम को सिलेक्ट कर लेता हूँ। So now you can actually have an idea कि टाइम किस टाइम पे ज़्यादा बिल बनता है। और अगर आप गौर करें डिनर टाइम पे ज़्यादा बिल बन रहा है और लंच टाइम पे कम बन रहा है। ऑब्वियसली मानी हुई बात है कि डिनर पे ज़्यादा लोग जाते हैं और लंच पे कम जाते हैं। So we can make a kind of guess out of it. तो इस तरीके से आप donut chart को किसी भी तरीके से बना सकते हैं। मैंने उस पर क्लिक किया हुआ है। अगर मैं स्मोकर और नॉन स्मोकर की बात करूँ, I can do something like this. Sex की बात करूँ तो मेल फीमेल, और अगर मैं डे की बात करूँ तो मुझे कैटेगोरिकल डेटा इस तरीके से मिल जाएगा। टाइम की बात की हमने पहले, एंड देन अगर हम कोई भी न्यूमेरिक वैल्यू यहाँ पे रखना चाहेंगे, we can not create anything like that, ठीक है। So we have to think about categorical data inside this legend. तो लीजेंड पे मैं यहाँ पे मेल फीमेल या डे एटसेट्रा एटसेट्रा चीज़ें जो हैं वो मैं ऐड कर सकता हूँ। So we will create our donut chart like this. यहाँ तक आपको क्लियर हो गया होगा होपफुली। अगर आपको क्लियर हो गया तो please like share and subscribe this video and channel. Next lecture में हम मिलते हैं। See you in the next one.